Brought to you by Tecno Spark 20 series smartphones.
I'm superhuman.
में हमें भी रोकने का प्रयास हो रहा है। में ऐसा है कि कांग्रेस के पास कोई भी उम्मीदवार नहीं है ऐसा जो दो लाख भी क्रॉस कर पाए। तो एक मजबूरियां बनी हुई हैं इस समय। श्रीमान मनोहर लाल जी खट्टर हैं, वो दस बजे काउंटिंग सेंटर छोड़ने के लिए मजबूर हो गए।
हम्म। आपके पिताजी भी सूबे के बड़े माने हुए नेता रहे हैं सर।
हाँ, वो नीलोखड़ी हलके में आप बैठे हैं, ये अब रिजर्व हलका हुआ हुआ है।
हम्म। हम्म।
इसी से मेरे पिताजी तीन बार विधायक बने, मंत्री भी भारत के हरियाणा सरकार में रहे हैं।
हम्म। हम्म।
और लेकिन उनकी विरासत को लेके तो हम नहीं चल रहे।
हम्म।
कारण उसका यह है कि हमारा राजनीति में आने का कोई मन नहीं था।
हम्म।
ले तो हालात कुछ ऐसे बने हैं कि सरकार की तरफ से हमारे व्यक्तिगत जीवन में और हमारे सामाजिक जीवन में कुछ दखलंदाजी ऐसी हो गई 2000 के आसपास कि हमें नौकरी से एक तरफ होना पड़ा, किनारा करना पड़ा और हम सामाजिक बातों को लेके चल रहे थे और फिर वह राजनीति की तरफ मोड़ खा गई, क्योंकि आप सामाजिक और राजनीतिक जीवन को ज़्यादा अलग नहीं रख सकते।
हम्म। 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 अब आप, अ, यहाँ, अ, के बाशिंदे जन्म लेते हैं, यहाँ पर शहर में आपकी पढ़ाई होती है। इसके बाद आपकी जो पहली सरकारी नौकरी होती है वो होती है एचसीएस।
मैं एच सी एस में आया तो उसमें तो जनरल नौकरी है, कोई सी भी मिल जाती है, सिटी मजिस्ट्रेट की मिल जाती है, एस डी एम की मिल जाती है, जनरल मैनेजर हरियाणा रोडवेज की मिल जाती है, general manager district industry centre की मिल जाती है, फिर चंडीगढ़ में एडिशनल डायरेक्टर वगैरह की या एडिशनल ट्रांसपोर्ट कमिश्नर वगैरह की मिल जाती है, तो डिप्टी सेक्रेटरी वगैरह की फिर नौकरी जब सीनियर लेवल लेवल पे आप आते हो, और उसके बाद फिर आई ए एस में प्रमोशन, जो प्रमोशन मेरी हो गई थी जब मैंने छोड़ी नौकरी, तो इस इस तरह से मेरा कैरियर चला।
हाँ। हम्म। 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 तकरीबन ये, अ, वर्ष 2000 की बात आप बता रहे हैं। उस समय इनेलो की सरकार रही।
जी।
हम्म। तो, तो ऐसा क्या रहा कि आप उस समय निशाने पर रहे, आपको ये फैसला लेना पड़ा?
कुछ व्यक्तिगत संबंध होते हैं, कुछ लोग कान भर देते हैं।
हम्म।
तो मुख्यमंत्री जो ओम प्रकाश चौटाला थे वो हमारे मतलब थोड़ा सा मतलब विरोध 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 में रहे।
हम्म।
और जब हमने आदमी खाली तो रहेगा नहीं, खाली तो रहेगा नहीं, तो हमने फिर जब सामाजिक काम शुरू किया उसमें भी दखल अंदाजी उन्होंने शुरू कर दी।
हम्म। हम्म। हम्म।
पता नहीं उनके मन में क्या तो भ्रम की स्थिति थी, क्या किस तरह का वो एक डर पाल रहे थे कि भाई क्या होगा।
हम्म।
और आज तक भी जितने भी <laughs> जितने राजनीति में नेता हैं अभी हमें सफलता तो कभी मिली नहीं है, लेकिन थोड़ा सा एक भय जरूर खाते हैं कि इसको सफलता मिल गई तो कभी ऐसा ना हो कि हरियाणा की राजनीति में यहाँ भी हो जाए, तो हमें रोकने का प्रयास करते हैं।
हम्म। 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 अच्छा, उत्तर हरियाणा के अगर नेताओं की बात करें तो बड़े कम जो है वो नेता हैं, बहुत कम चेहरे हम देखते हैं। तो क्या ऐसा था कि यहाँ का कोई नेता ना उभरे? ये तो हम देख रहे हैं कि अब चौटाला साहब की सरकार का आप जिक्र कर रहे हैं, तो क्या यहाँ से जो भी नेता उभरे उन सभी को कुचलने की कोशिश की गई?
ठीक बात, आपने बिल्कुल ठीक बात बोली है और इसी क्रम में हमें भी रोकने का प्रयास हो रहा है। लेकिन देखो, इस बार हमें उम्मीद है इंडिया गठबंधन की तरफ से हम लोकसभा के प्रत्याशी यहाँ करनाल से आएँ, क्योंकि माननीय शरद पवार जी हैं, उनकी पार्टी में मैं हूँ, प्रदेश अध्यक्ष हूँ राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी शरद चंद्र पवार जी की, और वही एक सूत्रधार हैं इस इंडिया गठबंधन के, कांग्रेस को लीडिंग पोजीशन में भी पहुंचाने वाले वही हैं।
हम्म। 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 हम्म।
तो उन्होंने हमें चुनाव लड़ने के लिए कहा हुआ है और इस बार हम लोकसभा का चुनाव लड़ेंगे और उनके आदेश ऐसे हैं लड़ने के लिए, तो हमने लड़ना है।
हम्म।
और बाकी ये गठबंधन की सीट हाँ या एनसीपी के लिए लेना, ये फिर उनकी जिम्मेवारी है।
हम्म। हम्म। तो बड़ा पेच सा फंसता हुआ भी नजर आ रहा है इस पर भी। अब अगर कांग्रेस की ही बात करें तो भूपेंद्र हुड्डा हैं, उधर तीन नेता और हैं, कुमारी शैलजा, किरण चौधरी, रणदीप सुरजेवाला। तो इस गुटबाजी के बीच में हम क्या मानेंगे कि जो गठबंधन बना है, इंडिया गठबंधन भी है, तो उसमें आपको सपोर्ट मिल पाएगा आपके सहयोगी दलों का, और फिर क्या स्वीकार होंगे? क्योंकि आम आदमी पार्टी को तो दे चुके हैं हरियाणा में एक सीट।
अब इसमें ऐसा है कि कांग्रेस के पास कोई भी उम्मीदवार नहीं है ऐसा जो दो लाख भी क्रॉस कर पाए, तो एक मजबूरियां बनी हुई हैं इस समय। और आरएसएस के कुछ आदमी मुझसे मिले थे आज से कोई बीस एक दिन पहले, उन्होंने भी ऐसी बात कही थी, वो भी मेरा मन टटोलने आए थे कि भाई और कोई कैंडिडेट आएगा तो हम काउंटिंग डे पे काउंटिंग सेंटर से दस बजे उसको जाने के लिए मजबूर कर देंगे, और अगर आप उम्मीदवार आ गए तो थोड़ा सा आपके बारे में हमें ऐसा लगता है कि कभी ऐसा ना हो जाए कि जो भूतपूर्व मुख्यमंत्री श्रीमान मनोहर लाल जी खट्टर हैं वो दस बजे काउंटिंग सेंटर छोड़ने के लिए मजबूर हो जाए।
हम्म। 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 हम्म।
ऐसा इतना उन्होंने फ़र्क बताया है।
हम्म।
और लोगों की आवाज़ भी ऐसी देखने को मिल रही है और जैसा लोगों से रिस्पांस आ रहा है वह भी देखने को हमें मिल रहा है कि इस बार चुनाव यहाँ पर यदि हम प्रत्याशी आते हैं तो एक तरफा हो सकता है।
हम्म।
और दो मुख्यमंत्री जो यहाँ खड़े होंगे, पहला भी और अब वाला भी, वो विधानसभा के लिए और एक लोकसभा के लिए, दोनों को भी पटखनी दी जा सकती है, कोई मुश्किल काम नहीं होगा।
और ये तो एक चुनाव उठने के ऊपर बात है।
हम्म।
अभी तो प्रत्याशी घोषणा होगी, प्रत्याशी घोषित हो गए, फिर लोगों का एक रिस्पांस क्या आता है और फिर हम उसको कैसे एक राजनीतिक धारा में उसको मोड़ते हैं, तो उस पर निर्भर करेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये भी हो सकता है दोनों मुख्यमंत्री इस बार भारी अच्छी पटकनी खा जाएं यहाँ से, और समझो कि जो भूतपूर्व मुख्यमंत्री जो लोकसभा का चुनाव लड़ रहे हैं, मुश्किल से फिर उनकी जमानत ही बचेगी, बस ज़्यादा वोट नहीं ले पाएंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।